हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज की वीडियो में इसमें आपको Baidyanath ब्रांड के करेला जामुन रूस जूस के बारे में review दूंगी। इसके बारे में बताऊंगी कि ये जूस आपकी बॉडी को किस तरीके से फ़ायदा देता है, इसके benefit, side effect, uses, price और डोज, इन सब के बारे में आज अपन डिटेल में बात करेंगे, डिटेल में इसका review करेंगे। तो गाइस, Baidyanath ब्रांड के बारे में तो आपने सुना ही होगा, ये अपने आप में बहुत अच्छा ब्रांड है जिसके मार्केट में काफ़ी सारे प्रोडक्ट मिलते हैं। इंडिया में इनके प्रोडक्टों की बहुत ही ज़्यादा सेल होती है। ये गाइस अधिकतर आयुर्वेदिक प्रोडक्ट बनाता है जो कि केमिकल फ्री होते हैं। उस वजह से इनके साइड इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं, जिसके कारण लोग बाग बिना किसी कन्फ्यूजन के इनके प्रोडक्टों को परचेज कर लेते हैं। ये गाइस न केवल आयुर्वेदिक मेडिसिन बनाता है बल्कि आयुर्वेदिक ब्यूटी प्रोडक्टों का भी निर्माण करता है। आधे से ज़्यादा मार्केट इसने अपने प्रोडक्टों से घेरा हुआ है। काफ़ी सस्ते अफोर्डेबल प्रोडक्ट बनाता है और लोग बाग इस ब्रांड से बहुत अच्छे से अवगत भी हैं। इससे पहले की कई वीडियो में मैंने आपको इस ब्रांड के प्रोडक्टों का review किया है। तो चलिए गाइस, आज अपन इसी ब्रांड के करेला जामुन रस के बारे में बात कर लेते हैं। ये गई जड़ी बूटियों से मिलकर बनाई गई एक आयुर्वेदिक औषधि है, आयुर्वेदिक दवा है, जिसको Baidyanath ब्रांड द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। इसका उपयोग गाइस आपके जो डायबिटीज है उसकी समस्या को दूर करने में किया जाता है। गाइस अगर आपके शरीर में ब्लड शुगर लेवल बहुत ही ज़्यादा हाई है तो उसे कंट्रोल करने में ये जूस बहुत ही ज़्यादा काम में लाया जाता है। आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है, यानी कि शरीर से कई प्रकार की बीमारियों को दूर करने में मदद करता है करेला जामुन जूस। करेला जामुन जूस गाइस मुख्य रूप से तो ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है, क्योंकि इसके अंदर गाइस करेला प्रेजेंट होता है और करेला जामुन तो गाइस ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के बहुत ही ज़्यादा अच्छे स्रोत भी माने जाते हैं। करेला जामुन जूस के अंदर गाइस इंग्रेडिएंट सारे औषधीय तत्व मिलाए जाते हैं, मिनरल्स, काफ़ी सारे मिनरल्स और खनिज तत्व प्रेजेंट होते हैं जो आपके रोगों को दूर करने में मदद करते हैं और किसी भी प्रकार के रोग से लड़ने में मदद भी करते हैं। तो बात कर लेते हैं कि इसके अंदर इंग्रेडिएंट के रूप में क्या-क्या मिला होता है। इसके अंदर गाइस इंग्रेडिएंट के रूप में iron, phosphorus, zinc, vitamin C, vitamin B, potassium, iron, calcium, keratin और बीटा ये प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा इसके अंदर कई सारे बायोएक्टिव जैसे कि लाइकोपीन ये भी तत्व मौजूद होते हैं जो हमारे शरीर की बीमारियों से सुरक्षा करने में मदद करते हैं। और गाइस Baidyanath का जो करेला जामुन जूस है वाकई में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, जो कि आपके सभी प्रकार के रोगों से लड़ने में मदद करता है। इस जूस का सेवन आप दिन में दो बार कर सकते हैं। मधुमेह के उपचार में तो ये बहुत ही ज़्यादा असरकारक माना जाता है। अगर आप इसका सेवन सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ अगर करेंगे तो ये आपके शरीर में इंसुलिन का निर्माण जल्दी करने लग जाएगा। खाली इसका सेवन करना है और थोड़ा सा पानी लेकर इसका सेवन करना है, क्योंकि गाइस अगर आप इसका पानी के बिना सेवन करते हैं तो गाइस ये बहुत ही ज़्यादा कड़वा है, आप इसको नहीं पी सकते। इसीलिए गुनगुने पानी के साथ इसका खाली पेट डेली नियमित रूप से सेवन करना है। अगर आप नियमित रूप से इसका सेवन करेंगे तो आपकी डायबिटीज जैसी समस्या जड़ से दूर होगी।
अगर आपको गाइस मधुमेह की समस्या अधिक हो रही है या फिर आप इस बीमारी से अपना बचाव करना चाहते हैं तो आप नियमित रूप से इसका सेवन करें, जो आपकी इस समस्या को जड़ से ख़त्म करने में मदद करेगा। इसके अतिरिक्त गाइस अगर आपके चेहरे पर दाग धब्बे हो रहे हैं, यानी कि कील मुहासे हैं, तो इनसे छुटकारा पाने के लिए आप जाने कितने सारे कॉस्मेटिक क्रीम लगाते हैं, बहुत सारी दवाइयों का सेवन करते हैं, तो उससे आपको असर नहीं होता है। तो गाइस नेचुरल चीज़ का इस्तेमाल करें। ये क्रीम वगैरह ये कुछ ही देर तक आपके स्किन को सही रखती है, बाद में फिर से वही कर देती है। क्योंकि अगर गाइस आपके ब्लड के अंदर ही गंदगी होगी तो कोई क्रीम क्या कर सकती है, इसीलिए ब्लड को साफ़ करना पहले बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर ब्लड साफ़ रहेगा, ब्लड में अशुद्धियाँ नहीं होंगी तो आपके चेहरे पर भी कील मुहासे नहीं होंगे। तो उसके लिए गाइस अगर आप नियमित रूप से करेला जामुन जूस का सेवन करते हैं खाली पेट गुनगुने पानी के साथ, तो इसका सेवन करने से आपके चेहरे से काले धब्बे को मिटा करके आपकी त्वचा को एकदम सुंदर बना देता है, एकदम खूबसूरत और आकर्षक बनाने में मदद करता है। इसका सेवन करने से इसमें उपस्थित मिनरल्स और विटामिन आपके चेहरे के काले धब्बे को धीरे-धीरे कम करने लगते हैं और आपके चेहरे को सुंदर बना देते हैं। अगर आपके हृदय संबंधी कोई भी दिक्कत है, जैसे कि आपका ब्लड हाई मतलब ब्लड प्रेशर बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाता है, तो उसे कंट्रोल करने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जूस को पी सकते हैं, जो कि आपके हृदय की कई समस्याओं का उपचार करता है। इसके अंदर प्रेजेंट विटामिन बी टू और vitamin B two, vitamin B three और विटामिन बी वन हमारे हमारे हृदय से जुड़ी समस्याओं को दूर करने का काम करता है। तो नियमित रूप से सेवन करने से ये आ, आपके हृदय संबंधी विकारों को दूर करेगा। त्वचा रोगों से भी आपको मुक्ति मिलेगी, जैसे कि अगर आपके त्वचा संबंधी कोई भी विकार हैं, आपकी त्वचा बहुत ही ज़्यादा खुश्क है, तो उसे आ, सही करने के लिए आप नियमित रूप से इस जूस का सेवन करें, जो कि आपके त्वचा से जुड़े हुए रोगों को दूर करने में मदद करता है। अगर आपको पेट से संबंधित कोई भी समस्या हो, जैसे कि कब्ज, गैस, एसिडिटी हो, पाचन शक्ति कमजोर हो, तो उस स्थिति में भी आप करेला जामुन जूस का सेवन कर सकते हैं, जो कि आपके पाचन तंत्र को बहुत ही ज़्यादा आराम देता है। इसका नियमित करने से हम अपने भोजन को सही तरीके से पचा सकते हैं और बीमारियों से भी लड़ने में मदद करता है। तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं गाइज़। अगर आपको इन ये सारी इतनी तकलीफ़ें हैं, अगर आपको त्वचा संबंधी कोई भी समस्या हो या फिर आपके चेहरे पर दाग धब्बे हो रहे हो, खूबसूरत त्वचा पाना चाहते हैं, या फिर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करना चाहते हैं, या फिर आपका हृदय संबंधी कोई भी समस्या है, तो इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए आप करेला जामुन जूस का इस्तेमाल करें। ये गाइज़ और आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाने में मदद करता है। इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। अगर आप इसकी ज़्यादा मात्रा में सेवन करेंगे तभी आपको साइड इफेक्ट होगा। कोई भी चीज़ हो उसको अगर आप ज़्यादा मात्रा में लोगे तो साइड इफेक्ट तो होगा ही होगा। आप बोलेंगे कि इसको हम कहाँ से खरीदें, तो आप इसे किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल शॉप से परचेज कर सकते हैं। मार्केट में वैसे ही आपको इजीली तरीके से मिल जाता है, या फिर आप ऑनलाइन भी इसकी साइट से इसको खरीद सकते हैं। जैसा आपको सही लगे, सस्ता अफोर्डेबल लगे, वहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। मैं तो गाइस आपको ऑनलाइन खरीदने के लिए सजेस्ट करूँगी, क्योंकि ऑनलाइन ही आपको काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में मिल जाता है।
सो गाइस, आज की वीडियो में बस आपको इतना ही बताना चाहूँगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको हमारे नए नए वीडियो की अपडेट मिलती रहे, नई नई जानकारियाँ मिलती रहे। और गाइस bell icon पर जरूर प्रेस कीजिए, जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं टाइम टू टाइम आपके पास पहुंचती रहे और उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग आपका कन्फ्यूजन दूर होता रहे। फिर भी गाइस अगर आपको करेले जामुन जूस के रिगार्डिंग या किसी अदर प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी जाननी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। हम आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे, आपकी सहायता जरूर करेंगे। सो गाइस चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और इस जूस का इस्तेमाल करें जो सभी प्रकार के रोगों से आपको दूर रखने में मदद करेगा और आपको हमेशा स्वस्थ और हेल्थी बनाए रखेगा। सो गाइस धन्यवाद।